नमस्कार दोस्तों OCN Network में आपका स्वागत आज बात करेंगे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने कल भाजपा के राष्टिय मुख्याले में जो विपक्ष के बहुत सारे नेताओं पर ये कहते हुए के प्रहार किया है कि भरष्टाचारी बचाओ अभियान चल रहा है इस पर भी बात करेंगे कि क्या 2024 में ये एक बड़ा मुद्दा होने वाला है इसके अलावा ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जब से राहुल गांधी की लोकसभास अधस्यता गई है तब से कॉंग्रेस के और भी कटू बोल हो गए है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के परती ये जो अटैक है और ये जो विपक्षी दलों के नेताओं की एकता दिखाई दे रही है इस पर भी चर्चा करेंगे इसके अलावा केसी आर इनके साथ क्यों नहीं है अखलेश यादव क्यों नहीं है मंता बैनर जी क्यों नहीं है कई दूसरे नेता क्यों नहीं है इस पर भी चर्चा करेंगे और मेरे साथ लखनव से वरिष्ट पत्रकार विरेंद्र नाथ भट जुड रहे हैं वीरेन जी बहुत स्वागत है नमस्कार वीरेन जी सबसे पहले तो यह बताइए कि यह अगर राहुल गांधी की सज़स्यता गई है अगर राहुल गांधी को दो साल की सजा हुई है उनका वंगलाखाली कराने के लिए नौर्टी सिशू किया गया है तो इसके लिए परदान मंत्री कैसे जिम्मेदार हो गए चौदी साब आप मेरे सवाल के जवाब भीजिए कि अबजल हम शर्मिन्दा हैं तेरे काथिर जिन्दा हैं आतकवारियों की बेल के लिए फांसी की सिजा ताले के लिए रात में दो ये जो आपका वामपन थी वोग इकोसिस्टर दिल्ली का है ये रात में दो बज़े सुप्रीम कोर्ट खुलवा लेता है आपको याद होगा मई 2018 में करनाटा के विजाब सभा का चुनाव हुआ था और उसमें कॉग्रेस सुप्रीम कोर्ट गई थी उसमें भी आजी आपको सुनमाई हुई थी लेकिन राहुल कांधी का जो फैसला सुरत के के दिस्टिक कोर्ट से आया है उस आज साथ जिन बार वो अभी तक जो है उसको चैलेज नहीं कर पाए और लगातार ये जूट बोल जा रहा है कि निर्नाय जो है 168 पेस का गुजळाती में है जबकि वो अंग्रेजी में है तो और अगर मांने में भी है तो क्या उसमें आज दिल लगते हैं शह दिल लगते हैं दूसरी बात प्रधान मन अगर सुप्रीम को सुरत की कोर्ट ने इन को पूरा मौका दिया कि क् एक समुदाय के बारे में जो आप शब्द कहें हैं क्या इसके लिए आप खेट पकट करते हैं उन्होंने का मैं नहीं करूंगा मैं अपनी बारते काइम हूँ अगर ये खेट पकट कर लेते तो मामला वहीं खतब हो गया होता दूसरी बात इनको कोर्ट से सम्मन जारी हुआ इ इन और इंग्नोर किया CRPC के सेक्शन 251 में अगर ये उस नोटिस को हाई कोन में चैलेंज कर देते तो भी ये मामला समाफ हो सकता था और ये लोगों को मालूम है ये बात लगातार कही जा रही है अब लोगों को अलट गया होगा कि जन प्रिद्वी कानून Repentation of People Act में जो 2013 में Lily Thompson versus State of India में जो Supreme Court का फैसला था RP Act का Section 8, Subsection 3 में ये फैसला कर भिया था कि दो साल या दो साल से अधिक की अगर सजा होगी तो वो व्यक्ति, वो विजायर्ट या वो सांसर स्वत्ह डिस्क्वालिफाई समझा जाएगा That person will stand automatically disqualified केवल चुनाव आयो की recommendation के अधाल पर विरहान सभा अध्यक्स या लोग सभा अध्यक्स या राज सभा के चेर्मेन को केवल एक और रिबानी है, notification जाली करना है कि फराने state की फराने जिले की फरानी court के द्वारा इस दिन को जो ये ये लिनर court का आया है इस दिन के बस से इस समय से आप जो है disqualified माने जाएंगे और ये seat अब vacant declare की जाती है ये करनोनी विशा है 2013 से आज 10 साल हो गए 32 लोगों का disqualification हो चुका है UP में पांट लोगों का हो चुका है तीन का तो अभी हुआ है चार मेने पहले खतौली के विक्रम सेनी का हुआ वहां पे चुनाओ भी हो गया आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम का फरवरी में अधीव हुआ है एक मेना पहले और आज उसके उप्चिराओं के विजेल में है उसके पहले हमीरपुर के विजायक बीजेपी की अशौक तंदेल का एक हत्या के मामले में कन्वेक्शन हो गया वो भी जेल में है वोड इसक्वालिफाई हो गया ये भी बड़ अठाराखी है तो पांस मामले तो यूपी में हो चुके हैं देश में 32 मामले हो चुके हैं कह सकते हैं, यह आप ते देना गलत दिया आप इसको बलट दिए क्या भारत के प्रहार मंंत्री दरेंद मोदी लोग सभा अजक्स से यह कह सकते हैं जिए आप सुरत के कुट के साधेश कों न मझें, क्या चाते हैं क्या कहना भाषा बोलते हैं वो क्या सर्विट करना चाहते हैं और ये सब जो हो रहा है उससे ये बात बहुत साफ है कि ये राहुल गानी की रिलाउंचिंग की एक और तैयारी है कि विक्टिम काट खेलो और हम रिलाउंच करेंगे अपने आपको और डूसरी बात जो जो काफिय से काफिया मिलता है जो सरकंस्टांशन एविडेंस जो मिलता है कि जिस तरीके से वो कैमिल यूश्टी में बोल के आये थे कि भारत में लोक्तांतिक विवस्थाएं द्वस्त हो रही है समझानिक विवस्था बहुत खत्रे में है लोक्तांतिक समाप किया जा रहा है संसर्द में मुझे बोलने नहीं दिया जा रहा है जुडिशरी जो है वो अपस्वतन तो नहीं है अभिवक्ति की सुझता नहीं है वीडम आफ एस्प्रेशन नहीं है और प्रेस की आजादी नहीं है तो उससे ये साफ हो गया कि राहुल गांधी को अब जो उनका डिस्क्वालिफिकेशन हुआ है जो कर्लिक्शन उसके पहले जो हुआ है तो उनके इस आरोप को बल मिलेगा और जिस तरीके से स्टेट डपार्टमेंट के प्रवक्ता मिस्टर पटेल का जो बयान आया है कि हम इस पे वार वििऐ आप लोच आन डवर केiste अ आप यह नहीं हरते हैं हमारे डेशमें कोई भी अगर डवलो्पेंट हो रहा है कोई भी कोड करने हो रहा है और संसा सरसे कारवाई हो रही है अमेरीका होता कौन है रखने में अर्वारत के अंदरूरी मामलों में निगाह रखने वाला रेह आपके सेंk सांसिसको में और वॉशिंटन में इन्दियन एमबेसी के उपर और सेंwie सांसिसको में जो इंदिया का ऑन्सिलेट है उस पर हम्ले हो रहे हैं उसको तो मचा नहीं पा रहे हैं और भारत म जिन देशों का दूतावास है वह भूमी उन देशों की है उनका उसका मालिकान हग उनका है उनका सौवरेन राइट है जमीन के उपर और भारत की जो अमेरिका में है वाशिंटर में है उसका सौवरेन मालिक भारत का है और उसकी सुरक्षा का जिम्मा देना उस देश की सरकार का होता है आप अपने इस न्यूंतन जिम्मेदारी जो कि विए ना कर्वेंशन है कि डिप्लोमेट्स को और डिप्लोमेटिक कमुणिटी को इम्मूनिटी प्र सिक्यूर्टी एंशोर करना होस्ट गौर्मेंट का काम है वो तो आपकर नहीं पा रहे और आप भारत के अंदूर कि क्या कॉग्रेस पार्टी सूरत के कोट के फैसले को सूरत के डिस्टिक सेशन जज़्ज के हां चैलेंज करने की क्या त्यारी है क्या पिटिशन ड्राफ्ट हुई की नहीं हुई आप बताएए पवन खेडा ने प्राइम मिनिस्टर के पिता के खिलाफ इतनी अभर कि क्या पवन खेडा राहुल गांदी से बढ़ लेता हो गए है क्या तो यह सब जो हो रहा है यह केवल अकल जो है और प्राइम मिनिस्टर ने भी अपने भाशर में इसका बहुत खुलासा किया है कि यह जो एको सिस्टम है यह अपना काम नहीं छोड़ेगा हम जीतते जाए बहुत सब्सक्राइब करने लिए उन्होंने इस बात को इस फच्च किया एँजो यह अरोप है कि विपक्षी दलों को Install कि रहा है उनको निशाना बनाया जा रहा है है अगर आप इसकी गौर से पर्ताल करें तो जितने विपक्षी दलों के खिलाब जो कारवाई हो र मुक्नद्री को और दूसरा नेया मामला है तेरा गाना की मुख्वन्त्री की बेती कविता का जो जो दिल्ली के शराब की पालिसी में जो होटाला हुआ है उसम्द उनका रॉल्मेंट है और दूसरी बाथ यह जितनी जो जो प्रक्षी दल हैं जैसा कर पीम ने कहा कि जितने सब यह सब चोर लुटे ले थे यह सब एक बंच पे अवा रहे हैं यह सारे नेता आज से कुछ साल पहले बल्कि 2019 के लोग सभा चुनाओ या उसके पहले एक दूसरे के बारे में क्या कहते थे नितीश कुमार और लालु याद और दूसरी बज़े की बात यह है कि चारा घोटाले में लालु यादों के खिलाब पतना हाई कोर्ट में पी आईयर दाखिल करने वाले नेता का नाम था शिवा नंतिवारी और वही शिवा नंतिवारी आज रास्ती जलतारल के रास्ती उपाद्यक्ष है तो बिना तच्छ हो गई है और जो दूसरी बात में देख रहा हूं कि दो हजार चौदा के लोग सभा चुनाओं के बाद से प्राइम मिनिस्टर नरेद मोदी के इस पत्पे आने के बाद से नौ साल बीत रहे हैं लेकिन भारत का विपक्ष विशेश कर कॉंग्रेस पार्टी भारती जनता प में राहुल गांदी ने बहुत शोर बचाया रफाल फाइटर जेट एयरकाफ जो फ्रांस से खरीदा गया अंतता सुप्रीम कोर्ट ने उस मामले को बंद किया क्लीन चिट्टी सरकार को और राहुल गांदी को वहां माफी मांगनी पड़ी और वह ममला खत्म हो गया अब द दस लाग क्लोर रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन बरबाद हो गया और इंदिया के जितने भी बड़े जो टॉप कंपनीज हैं सबने अपना अपना एक्सपेंशन का नए इन्वेस्टमेंट का कैपिटल एक्सपेंडिशर के प्लान को होल्ड पे लग दिया और जो अडानी ग्रूप है वो मूनरा प्रोट में 35,000 क्रोड रुपए की लागत से पेट्रो केमिकल पोजेट लगाने की उसकी योजना थी वो भी होल्ड पे चला गया तो आपने अपने राज्येतिक लाप के लिए आपने इतना वाना नुक्सान देशी अर्फिवस्था का करा दिया और अभी भी वो जारी है लेकिन ये नहीं बताते हैं कि अडानी का कितने हजा कोड़ का राजिस्थान में है चत्यस गड़ में है बंगाल में है किरल में है और और 2004 से 14 के बीच में अडानी को कितने लाग क्रोड उपे के ठेके मनमौन जिंग की सरकार में मिले तो ये सारी बाते हैं और ये केवल ये केवल जो है और ये बात और स्पस्ट हो गई है कि एक सबस्टेंटिव पोलिटिकल नेरेटिव का विकल्प नफरत की राजनीती नहीं ह हो सकती राहुल गांधी ने अर्पिस्टो किलोमीटर की भारत जोड़ो यात्रा की महबत की यात्रा की महबत की दुकान चलाई और और उनके बतार उनके नफरत के खिलाब उनकी यात्रा थी और फिर वो वो खुरी कह रेते हैं मुझे एक भी आद्बी ऐसा नहीं मिला जो क अफरत खुरी कर रहे हैं कि एवन इनको जो हेट्रेड है नरेद मोदी से कि मोदी ना होने पावें और ये खाली भारत नहीं चिंता लोगों को नहीं है कि मोदी ना होने पावें अमेरिका को भी चिंता है मोदी ना आने पावें वेस्ट को भी चिंता है ये नेता जो आ रह रुपए में विदेशी व्यापार करने की तयारी कर चुकी है बारा देशों के वोस्ट्रो एकाउंट इंडिया में खुल चुके हैं और आप अगर अभी मार्च के मेहने का जो जो लंदन का अख़वार है गार्जियन उसके संडे एडिशन में बहुत लंबी ख़वर चपी ह अभी 23 मार्च को कि यदि भारत का अगर रुपए में व्यापार का जो सिलसला अगर ऐसे ही चलता रहा तो डॉलर के लिए तबाही आ जाएगी इट विल बी एक कैटास्ट्रॉफ अभी राइटर ने स्टोरी की है 24 मार्च को वो नेट पे अवेलेबिल है कि इंडिया के जि बनाय रखने के लिए बहुत बड़ी चुनौती साविच होने वाला है भारत का फाइदा यह है कि हमारा जब एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जब वासला बढ़ता है इंपोर्ट ज्यादा होता है एक्सपोर्ट कम होता है यानि डॉलर बाहर ज्यादा जाता है डॉलर आता कम ह तो current account depths बढ़ता है current account depths बढ़ने से रुपए की वैल्यू गिर्ती है रुपए की वैल्यू गिर्ने से government की debt liability बढ़ती है और महगाई बढ़ती है तो यह सारी बाते हैं तो क्या राहुल गांधी क्या इस बात के खिलाप है कि भारत सरकार का अधिकादिक देशों से व्यापार रुपए में ना हो क्या हो चाते हैं और जिस टेजी से भारत का यूपी आई जो जो आपका जो आपका फिंटेक है जो आपका digital economy का एप है यूपी आई है यह जो नाशनल पेमेंट कोर्परेशन लिमिटेट का या जो भी मैप है उसके जरीए जो अब अब दुबई से UAE से सिंगापुर से करीब बारा देशों से भारत को सीधे पैसा आप देश सकते हैं किसी हवाला अपरेटर के पास आपको नहीं जाना है किसी बैंक को कमिशन नहीं देना है इस सबसे हवाला अपरेटरों के सामने जो है संगत खड़ा हो जाएगा अस्तित्तों का जो उनकी खमा खत्रे में है अब चलिए अगर्ले वैसे चुणाओं कंदाटेक में सामने आ जाएगा कि क्या लोगतर खत्रे में है उसके पेले हिमाचल में हुआ तो यह सब बगए लोक्तन के हो गया तो यह एक फर्जी वितंदा खड़ा किया जा रहा है कि क्योंकि सबसे बड़ा संकट यह है कि कोई मोजी के खिलाब मुद्दा नहीं है और राहूल गांधी को विपक्ष का नेता कोई भी छेतरी पार्टी राहूल गांधी की लीडर्शिप में इलेक्शन लड़ने को त्यार नहीं है अखले शादों ने साफ साफ कहना शुरू कर दिया है कई बार कहा है कि कॉंग्रेस को चाहिए कि वो राज्यों में उन छेतरी पार्टी का समर्थन करे जो भार्ती जन्ता पार्टी से मजबूती से लड़ रहे हैं ये बात उन्होंने पिछली अप्ते में कही है तो ये सारा पामला है केवल 2024 के चुनाओं से जुड़ा हुआ है लेकिन कॉंग्रेस राष्ट्री हितों और और नेस्टर इंटर्स से इस हद तक सम्योता कर लेगी ये बात बहुत चौकाने वाली है बहुत डिस्टर्बिंग बात है आपकी समझ में क्या आता है ये कॉंग्रेस का एहंकार और राहुल गांधी की गाली गलोच की भाष्टा खतम क्यों नहीं हो रही है देखिए कॉंग्रेस के पास जमीन पर कुछ बचा नहीं है गाली गलोच की भाष्टा आज से नहीं चल रही है दो हजादो से चल रही है और और इस में और इस मामले में एक समय उनकी माता जी सबसे आगे थी सोनिया गांदी जो जब उन्होंने दो हजाद साथ के गुजार विजार समा के चल रहाँ के समय कहा था मौत का सौदागर करीब आप अगर अगर गालियों का संग्रह देखें जो कॉंग्रेस के नेताओं ने गाली दी है ह्ए नरे भोजी को वो कम से कम بीस पन्लों में है है फडिं बहुत नहीं है तो कॉंग्रेस के पास कोई अज़कत ठोस सबस्टेंटिव प्र इकले स्ट्रीजिजी नहीं होगी विद्रेटिव नहीं और इसके अरहार पर मुस्लिम वोट को अपने पीछे लाममंद करो कुछ हिंदू आही जाएगा लेकिन गुजरात का चुनाओं में जिस तरीके से कॉग्रेस को मुखी खानी पड़ी है उससे जो है इनके इनके साथ में चुनाओती और बढ़ गई है अगर गुजरात में सीटें कम हो जाती भारती अंता पार्टी की तब इनको ल किये अब तो यह कहा ही आ रहा है कि बीजेपी को तो नहीं रोख पाएंगे मोणी को ना बनने दो और इसका एक ही तरीका है कि इनकी सीटें कम कराओ ये सब हो रहा है तो आने वाले दिनों में जो बिल्कुल साफ है कि कॉंगरेस के पास ना तो कोई मुदा था ना कोई संग और वो भी सवालों के घेले में आ गई है कि ये कैसे केंपिन करेंगे सामने आ जा ही अब इसके चुड़ाओं मैं तो ये बताईए कि ये मनीश सिसोदिया, सतिंदर जैन, लालू का कुनबा, मामता बेनर जी के करीबी, शरद पवार के करीबी, सोनिया और राहुल तो खैर जमानत पर ही हैं और वो भी व्रश्टाचार के ही आरोप में इतने मतलब एक पूरी फैरिस्त है विपक्षी दलों के नेताओं की, जिन पर गंभीर किसम के आरोप लगे हुए हैं, इसके बावजूद ये काले कपड़े पहन करके सड़कों पर आ जाते हैं, ये साहस कहां से आता है? देखिए, आज की ताजा खबर है, बॉम्बे हाई कोर्ट में मंता बेलर्जी की पिटीशन थी, उन्हों ने जो रास्टकान के बारे में जो अपती जिलक बयान दिया था, उनके खिलाब मुगदमन ना चलाया जाए, तो बॉम्बे हाई कोर्ट से उनकी ये रिट आज खार परिनी की, उसकी सेना की भी ड्रस काली ड्रस थी, ये पूरे दुनिया में काले रंग को कुख्याद बनाने का काम जो किया था, वो किया था मुसोलनी ने जो सेकेंड वड़ वार में हिटलर के समय, हिटलर के बाद सेकेंड वड़ वार का सबसे कुख्याद देता था, तो य या उसको लगता होगा कि लोगों का इतियास का ग्यान बहुत अल्प होता है लोग इतियास की पाद से ज़्याद नहीं रखते तो कुछ भी कर लो तो वो काला कपड़ा जो पहन रहे हैं वो वो चाहे अंचाहे इनड़र्टेंटली वो लोगों के मन में इतियास की यादे ता भारत है संसर के लिए नरेन मोदी के लिए भारती इंता पार्टी के लिए भारत सरकार के लिए ये केवल उसका ही प्रदर्शन है वरना कोई भी जो विक्ति भारत की राजीती को जोते लंबे समय से देखा हो वो कोई आपको कोई बहुत solid या valid reason बता नहीं पाएगा कि आखिर के लोगों के मन में कॉंग्रेस की जो लीदर्शिप के मन में नरेन मोदी को लेकर कि जो हिकारत है जो घ्रा का भाव है वो कितना गहरा है वो समस्ते हैं वे जो अब तक जो प्रोटेस का जो एक परंपरिक तरीका रहा है लोग गले में लोग अपनी बाह में काली पत्ती बा तो ये सब जो और तो यह एक जो है यह एक मैसेजिंग है विच अउनली करेज दग अंग्रेस फोड़ इंडिया फोड़ प्रालेमेंट अन फोड़ प्रॉर्मिनिस्टर बहुत यह अपने आप में बहुत ही मैं मानता हूं यह बहुत निननी कदम है अगर आपको लोगसभा मे अगर विलोवत प्रशनी करना है तो हो हमेशा कोई हतोरे मान के फोड़ी किया जाता है लोगतांतिक व्योस्था में विलोवत को प्रशन करने की मर्यादा होती है कि आपने अपने हाथ में एक काली पट्टी बांग ली बस या जो दागा बांग लिया तो यह सब होता है ले यह तो और मुझे कहने में हिचक नहीं है यह कि वर कॉंग्रेस का कालापन है और कुछ नहीं यह बताइए यह बताइए कल जो प्राइम मिनिस्टर का भाशन था खास तोर से भरस्टा चार पर जो वो बोले हैं क्या उन्हाने दो हजार चोदा का एजेंडा सेट कर दिया है दे कि भारती अंता पार्टी में कभी कोई काम एड होक तरीके से नहीं होता तदर्थवात तरीके से नहीं होता उनका जो जो भी काम होता है वो एक लंग टर्म सब्सेंटिक तरीके से होता है वैचारिक अधार पर होता है आइडलाजिकल बिल्दप के अधार पर होता है रखने के अपने के साथ होता है वह चाहें प्राइम निटिस रा मन की बात का काईकरम हो या जैसे कि अभी हाल में पी यह प्रोगाम में कहा कि इतने जिनको हर मेने एक बार नौर्टीस्ट पे जाना आवशक है जिस तरीके से भारती इंटा पार्टी की सरकार के 9 साल में उस्तरपॉर्म की भारत के मुख़ः धारा में जिस टेरी से नौर्टीस्ट जुड़ा है उसकी जो मेन स्ट्रीमिंग हुई है और जिस तरीके से अवनाचल में ट्रेन पहुँच गई, नागालेंड में पहुँच गई, ट्रिपरा में, बंगलादेश के जरीए ट्रेन पहुच रही है, नाएने पुल बने हैं, हाइवेज बने हैं, पावर ट्रांस्मिशन लाइन्स बनी हैं, तो यह जो काम भार्ती है जो उसने ये सभी बनाई है कि RSS एक तानाशाह संधन है और नरेंद मोदी दूसरे तानाशाह हैं इतने बड़े देश में एक विक्ति या दो विक्ति के बल पर कभी शार्षन प्रशार्षन चली ही नहीं सकता जब तक आप मैसिव मैसिव स्केल पे कलेक्टिव लीडर्शि है उत्रव देश के मुखमत्री हैं वह कभी दिल्ली कि नहीं देखते की कि उन्हें क्या देनने ले清ory रिस्त्रा का पार्टि की नींति क्या है पार्टि का लांगद्रण क्या और उन्हें क्या करना है वो उसी अनुसर कर रहे हैं और यही क्योंकि यह करनाठक को चुनाव होना है तो करनाठक में प्रहल मंत्री मोधी की यात्राएं बढ़ गई है और आपने देखा होगा कि जनवरी फरवरी मार्श में हर मैंने प्राइम मिरिस्टर की यात्रा एक नाएक प्रोजेक्ट के उधाटन चिलानयाद को लेकर के करनाठक ह हुई है बस यत्ति नहीं बात हुई है लेकिन यह भी तय था पहले से कि यह हमें चुनाओं के एक दो तीन मेहने पहले करना है वो किया और अब जित्ति आत्राएं होंगी करनाठक की उनकी वो सारी के सारी एलेक्शन केंपेन के लिए होंगी तो यह तो तरीका जो है कॉंग प्राक्ति यंद्धा पार्टी में जो भी संग्ठन का काम है यह continuous process है लगातार चलने वाली प्रिक्रिया है और उसमें संग्ठन कारेकरता काडर जनता जनता से सवार यह निननतर चलने वाली प्रिक्रिया है उनके हां चुनाओं हो ना हो इससे असर नहीं पड़ता है तो प कि साथ के रिशक में सप्टर के में कॉंगे के रिशक के कि recomendator क्या बोलते थे जंसन को खतम कर देना है जर से उखार देना है क्या क्या अब बटीदेए यह सब होने बताया तो बीजे पी पीले जो एक विचादार कि अधार पर सरकार को चलाने की जो प्रिक्रिया है उन निरंदर है और जैसे मैं देखता हूँ उत्तर प्रदेश में या दिल्ली में समिठन जो है वो अपना सोतंत्र है वो सरकार क्यों कामू नहीं देखता है कि हमें सरकार से क्या देखना है और इसका मतलब ये भी नहीं है कि जेपी नडड़ा का प्राइम मिनिस्टर से और बीजेपी की अन टॉप नेताओं से दैनिक सर पर रोज कंसल्टेशन और कोडिनेशन नहीं होता होगा लेकिन मीडिया को तो एक बाइनरी ड्रॉ करनी है कि जो है कि समय बीजेपी अजेफ्ट में और अमिश्चा में ठनी हुई है उसको हमेशा जब हर बुद्दे में कबट्विगा पाला काला करें कर दिना इन वड़ो लोग आंने तो लोगो ये खुब चलती है ऐकले खुब चलती है कि योगी अमिश्चा में ठगया वॉर है तो यह सब्सद्रें है और जो मैंने देखा है पिछले 30-30 सालों में बार्टी अंता पार्टी में कभी एड होक तरीके से काम नहीं होता इट से कंट्रिवर्स प्रोसेस अच्छा ये बताईए ये आज मैं श्याम को कॉंग्रिस के एक परवक्ता का बयान सुन रहा था वो कह रहे थे के चुकी राहुल गांदी गोता वड़ानी का मुद्दा उठा रहे हैं इसलिए एक ऐसा केस ढूंडा गया उनके खिलाब जिसमें कम से कम दो साल की सजा हो जाए और उनकी सदस्यता खतम हो जाए ये जो बचकानी दलीले दी जाती है क्या दो हजार उन्नीस में जबके गोता मड़ानी कहीं मुद्दा नहीं थे कॉंग्रिस के लिए उस समय तो राफैल और चोकिदार चोर हैं मुद्दा था तो ये ये कहना है कि साब इस तरह का केस ढूं दो बातें बताता हूँ अभी फरवरी के महने में एर इंडिया ने पांसो जहाजों का ओर्डर प्रेस किया दो कंपनियों को एक अमेरिका की बोईंग और और एयर बस अब्दा फ्रांस और इस कंपनी के के फॉर्मल और के आर्डर के मयू में जो जो वर्ट्वर मीटिंग ह जो युक्त हुई उसमें कौन कौन शामिल था अमेरिकन प्रेडेटंट जीयो बिडेन, बिटिश्ट प्राइम मिनिस्टेर रिशीर सौनक, फ्रेंच प्रेज़न निस्टर मिक्रों, प्राइम मिनिस्टर मेरिन मोधी और एयर बस का CEO और बोईंग का CEO और इंडिया से होंगी और इस दस लाख नौक्रियों में आधे से ज़्यादा तो नौक्रियां ऐसी होंगी जिसमें युनिवर्स्टी डिग्री की भी आवशक्ता नहीं होगी इसके बाद इंडिगों ने फिर हंडिड मिलियन डॉनर का पास सो जहाच का और प्लेस किया इनी अमेरिकन और यह यह बोयंग कंपनी का जो CEO है अमेरिकन फ्रेस घैन में है क्या अर्फरेंच में बीड़ों När उसके मिलता है तो इसका मतलब भोताला है आप इसने पैटाले सब्सक्राइब सब्सक्रिक क economicRegator डेया कि व्यूंग्स होत 색깔र देख लिजिये जब भी कोई British Prime Minister, French Prime Minister, American President, Canada का Prime Minister जब भी इंडिया आया है, वो अपने देश की कमपनीज के CEO की भारी भरकम फॉज लेके आया है, अपने देश का माल बेचने के लिए आया है. अभी फरवरी 20 में Donald Trump इंडिया आये से, और Donald Trump ने कहा कि हमने जितने जो कांट्रेक्ट साइं किये हैं, जितने MOU साइं किये हैं इंडिया के साथ, इससे अमेरिका में एक लाख नौकरियां इससे क्रियेट होंगी. उसके पहले नरेन मोदी के समय ही बराक अबामा इंडिया आये थे, उन्होंने भी ये कहा था, it will create hundred thousand jobs in America, एक लाख नौकरियां के create होंगी. तो अमेरिका और यूरोपियन सी जो heads of state हैं, वो अपने अपने जेश की company को promote करते हैं. और हमारे यहां अगर भारत के प्रधान मंत्री, अगर शीलंका से कहते हैं कि भाई, ये contract port का अडानी को मिलना चाहिए, या Australia के प्राइम मिनिस्टर से बोलते हैं कि ये कौल माइन अडानी को alert होनी चाहिए, को मिलने में मदद करें, तो ये घुटाला हो जाता है. बताईए, ये है हमारी सोच. और आपको याद होगा, नोट बंदी के बाद 2016 में, उस समय कौंग्रिस के जो नेता है मारास्त्रा के पहले मुखवंती से प्रतिवरा चवान, उन्हों ने एक अंग्रेजी अख़वार में लिखके ये आरोप लगाया, ये बयान भी दिया, कि अमेरिका की वीजा और मास्टर कार्ट कंपनियों को फाइदा पहुचाने के लिए इंडिया में नरेन मोदी ने नोट बंदी की थी, आज हालत ये है, बलकि तीन साल से हालत ये है, जब डोनाल ट्रप इंडिया आया, तब उन्हों ने कहा नरेन मोदी से, कि आपका डिज के लिए इसे सान हो, ये जोड़ा ट्रप में शिकायद की मोदी से, और ये कहा कि आप इनके लिए कुछ कीजिए, आज हालत ये है, आप अगर किसी से पता, अब जिने लोगों को बैंक एटियम कार्ड नए इशू हो रहे हैं, और रूपे के एटियम कार्ड इशू हो रहे ह हैं, और वो वीजा मास्टर कार्ड के एटियम का इशू नहीं हो रहे हैं, और दूसरी ताजा घटना जो है, जो एक ब्रांड था दिल्ली का कोड रिंग का कैमपा कोला, जो पिछले 20 सार से बंद पड़ा हुआ था, उसको मुकेश अमानी की कंपनी ने खरीद लिया है, और उनके प्रोड़क्ट लांच करते ही, जो 200 ml का जो उनकी बॉटल थी, पैक्षी कोला ने और कोका कोला ने उसमें 5 रुपए कम कर दिया, तो हमारे देश को लोगों को अमेर्की कंपनी से कोई शिकायत नहीं है, सैमसंग से कोई शिकायत नहीं है, जो कंपनी कोरिया की उससे क कोई शिकायत नहीं है, हमें शिकायत किये वल ये है, कि हमारे देश की कंपनी, हमारे देश का इंटर्पेनियोर, हमारा देश का उद्यमी कैसे आगे बाढ़ वहा है, अरे जितने उद्यमी हैं, आजादी के समय भारत में केवर्ट दो ही लोग थे टाटा बिल्ला, लेकिन आ हर्याना की जो हीरो मोटर कॉप है, जो हीरो मोटर साइकल बनाती है, ये कंपनी क्या थी आज से तीस साथ पहले केवर साइकल बनाती थी, लेकिन आज कितनी बड़ी कंपनी है, कितने देशों में इसका जो है कालोबार है, कितनी लाख मोटर साइकलें ये दुनिया में एक्स चाला होगा यह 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 बड़ा से नेरेटिव है जबकि हम यह जानते हैं कि पिसले 40 सालों से हो रहा है यूरॉप अमेरिका का कोई भी प्रेजडेंट प्रेमिस से इंडिया आएगा तो केवल बात करेगा ट्रेट की जब्दे की वह हमारा बाल खरीदो हमारे उल्टा होता है यह जो वंदे भारत चल रही है इसके पहले स्पेन की टैल्गोर ट्रेन इंडिया आई थी 2019 बीस में और टैल्गोर ट्रेन का पूरे इंडिया में ट्रायल हुआ और अंतता भारत ने वो उसको खालिश कर दिया और यह फैसला किया कि हम अपनी ट्रेन खुद डवलप करेंगे और डवलप कर ली है और डड़नों वंदे कि बार लगाता साथ साल तो वो संसकार वो नेरेटिव हमारे मन में अभी इतना गहरा है कि सरकार से हमको शिकायत भी है सरकार को हम दिनमार कोस्ते भी हैं लेकिन हम ये भी चाहते हर काम सरकार करें लोगों को जानकारी नहीं है कि एर इंडिया अच्छी बनी कंपनी चल रही थी अंग्रेजों से गड़ करके जेराडी टाटा ने 1949 में एर इंडिया खड़ी कर ली और वो ठीक ठाक चल रही थी लेक करके 2021 तक कितने लाग क्रोर रुपया इस देश की गरी जनता का टेक्स टेर का पैसा उसमें डूब गया ये जनकारी किसी को नहीं है बड़ टाटा को बेच दिया आपने भाई वो भी जनता का पैसा था जो आपने एर इंडिया में पच्पन से लेके दोजा बाइस तक या या दोजा किस तक जो आपने जो आपने उसमें डूबने दिया और यूपीय की सरकार के समय प्रफुल पटेल सिविल एविएशन मिनिस्टर थे कितने घोटाले हुए उसमें एर इंडिया के जहाजों की खरीद में कंपनी के पास पैसा नहीं है कंपनी घाटे में है और क्या वो 500 जहाज को खरीदने का और देने के बारे में वो सोच भी नहीं सकते थे तो यह सब जो जो अडानी को लेकर खड़ा किया जा रहा है और इस देश के लोग इतने मासूम हैं उनको यह अंदाजा नहीं है कि कितने लाख लोगों की नोकरी चली जो है डूब जाएगी कितने लाख करोर उपे का जो इन्वेस्ट्मेंट का एक्सपेंशन का प्लान था भारत की बड़ी-बड़ी कंप्रियों का सब ने उसको होल्ड पर रख दिया कि भाया अब हम बैंक से लोन मांगने हम नहीं जाएंगे कोई हम पर आरोप लगा देगा कि यह जो है यह लोन मो नुकसान तो हुआ दस लाख करोर रुपए का लेकिन हिंडन मन को कितने कितने बिलियन डॉलर का लाब हो गया यह जानकारी कहीं आपको एक लाइन नहीं मिलेगी यह कहीं नहीं पता लेगा और दूसरी बात अडानी की कंप्रियों में लोवर सर्कित लगा अडानी की कंप् यह चाहते हैं कि पूरा-पूरा Bombay Stock Exchange बैठ जाए और इन्वेस्टर का निवेशक का पैसा आज 15 क्रोड लोग primary market के मार्धियम से और mutual fund के मार्धियम से Bombay Stock Exchange से जड़े हुए हैं और asset under management जो आज ही तारिक में mutual fund का है वो 23 लाग क्रोड रोपे से उपर है महिने में और सब 14,000 क्रोड रोपे जाता है mutual fund में और इसमें से प्रती महा देने वालों में 100 रोपे से लेकर के 1 लाग रोपे देने वारे लोग हैं आम आदमी भी हैस में हर आदमी डाटा बिड़ला देश में नहीं है तो अडानी को टार्गेट करके हो सकता है कॉंग्रेस को राहूल गांदी को कुछ चातकालिक पुल्ट का लाग मिल जाए लेकिन देश का नुकसान ही हुआ है बहुत बहुत धन्यवाद विरेंजी इतना समय निकालने के लिए OCN Network के लिए और महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने के लिए थैंक यू सो मच असकार